Good morning student, E S C C YouTube channel में आपका स्वागत है। और आज हम चैप्टर थर्ड पढ़ेंगे, जो आप लोग को बोर्ड पर दिखाई दे रहा होगा कि हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं मैथ के सिलेबस को, चैप्टर थर्ड जिसको मैट्रिक्स बोलते होंगे, ठीक है। और पिछले वीडियो में जो आप लोग को सिर्फ बताए थे कि हम लोग को ट्वेल्थ क्लास के मैथ का जो सिलेबस पढ़ना है उसमें कौन-कौन से चैप्टर को पढ़ना है और कौन सा चैप्टर कितने नंबर का है, हम लोग बात किए थे, ठीक है। लेकिन हम लोग इस वीडियो में हम लोग अब अपने सिलेबस की ओर बढ़ेंगे कि हम लोग को इस सिलेबस में क्या पढ़ना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि चैप्टर थर्ड जिसको हम मैट्रिक्स बोलते हैं, ठीक है। और इसको पहला हम लोग थ्योरी को पढ़ेंगे, इसको है ना, इसके थ्योरी को हम लोग पढ़ेंगे या लिख सकते हैं थ्योरी ऑफ एक्सरसाइज 3.1। हम लोग थ्योरी पढ़ने जा रहे हैं। हाँ, इसमें पहला हम लोग पॉइंट पढ़ेंगे पंक्ति। क्या बोलेंगे? पंक्ति। क्या बोलेंगे बाबू? पंक्ति किसे कहते हैं, ठीक है। तो पंक्ति का मतलब ये होता है कि अगर कोई चीज को एक्स अक्ष में लिख देंगे, यानी एक्स अक्ष में लिखावट को, एक्स अक्ष में लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति बोलते हैं, ठीक। कोई पूछेगा पंक्ति किसे कहते हैं, तो एक्स अक्ष में, एक्स अक्ष में, एक्स अक्ष में किसी, एक्स अक्ष में किसी वस्तु, वस्तु, अक्षर एवं अंक के लिखावट को, लिखावट को, लिखावट को पंक्ति कहते हैं, पंक्ति कहते हैं। चलिए, तो कोई पूछेगा पंक्ति किसे कहते हैं, तो अगर किसी भी अंक या अक्षर को अगर हम उसको एक्स अक्ष में लिख देते हैं, अगर किसी वस्तु, अंक या अक्षर को अगर हम एक्स अक्ष में लिख देते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पंक्ति। मतलब एक्स अक्ष, आप लोग जानते होंगे कि ऐसा हम लोग का एक्स अक्ष होता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अगर इस एरिया में जो भी आएगा इसको एक्स डैश और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो एक्स अक्ष में किसी भी वस्तु को या अंक को या अक्षर को अगर हम प्रदर्शित कर देते हैं या उसको लिख देते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पंक्ति। इसे इसे आर द्वारा, इसे आर द्वारा, इसे आर द्वारा सूचित करते हैं, इसे आर द्वारा सूचित करते हैं, इसे आर द्वारा सूचित करते हैं। मतलब कभी भी हम लोग पंक्ति को लेंगे तो पंक्ति को किससे हम लोग सूचित करेंगे? आर से सूचित करेंगे। पंक्ति को हम लोग कैसे सूचित करेंगे बाबू लोग? आर से, ठीक है ना। तो कोई पूछेगा पंक्ति किसे कहते हैं, तो एक अक्ष में किसी वस्तु, किसी वस्तु, अक्षर एवं अंक के लिखावट को पंक्ति कहते हैं, इसलिए हम लोग आर से सूचित करते हैं। तो आप लोग पीछे क्लास में पढ़ते आए होंगे एक्स अक्ष किसे कहते हैं, तो एक डायग्राम बना दे रहे हैं, है ना, कि इसको हम लोग एक्स अक्ष बोलते हैं, इसको हम लोग एक्स अक्ष बोलते हैं, है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? वाई अक्ष बोलते हैं। कौन अक्ष बोलते हैं? वाई अक्ष। तो जो किसी वस्तु या अक्षर या अंक को अगर हम एक्स अक्ष में प्रदर्शित कर देते हैं या लिख देते हैं, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे? पंक्ति बोलेंगे। ओके, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? पंक्ति बोलेंगे, ठीक है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि पंक्ति किसे कहते हैं, ठीक है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे, जैसे एग्जाम्पल अगर लेना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं ऐसे, मान लेते हैं कि एक कोई अंक है दो तीन चार पाँच छः सात एक क्या है आठ है। तो हम लोग ये वस्तु को जो लिखा गया, जो अंक लिखा गया है वो किस अक्ष के समानांतर है? एक अक्ष में। तो एक अक्ष में किसी वस्तु के लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति बोलते हैं। ऐसा कुछ भी हो सकता है, दो एक तीन चार पाँच छः, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति बोलेंगे। तो इसमें कितने पंक्ति हैं? दो हैं। क्यों दो पंक्ति हैं? क्योंकि इसमें एक अक्ष का लिखावट दो बार किया गया है, दो तरह से किया गया है ना, तो इसमें पंक्तियों की संख्या कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। क्लियर है? आप लोग समझ गए होंगे कि इसमें पंक्ति कितने हैं? दो हैं, क्योंकि इसमें दो बार एक अक्ष में लिखा गया है, ठीक है। तो वही है कि किसी वस्तु, अंक या अक्षर को एक अक्ष में लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं? पंक्ति कहते हैं। पंक्ति को किससे सूचित करते हैं? आर से। क्लियर है? ठीक। अब हम लोग पढ़ेंगे दूसरा पॉइंट पढ़ेंगे हम लोग स्तंभ। क्या बोलेंगे बाबू? स्तंभ। दूसरा हम लोग पढ़ेंगे स्तंभ, जिसको हम लोग कॉलम बोलेंगे, C O L U M A N S, columns, columns, ठीक है ना। तो इसका जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा, वाई अक्ष में, वाई अक्ष में, वाई अक्ष में किसी, वाई अक्ष में किसी, किसी अक्षर, वाई अक्ष में किसी अक्षर, अक्षर एवं वस्तु, अक्षर एवं, अक्षर एवं अंक, अक्षर एवं अंक के लिखावट को, लिखावट को, लिखावट को, लिखावट को स्तंभ कहते हैं, लिखावट को स्तंभ कहते हैं, लिखावट को स्तंभ कहते हैं। इसे सी द्वारा, इसे सी द्वारा, इसे सी द्वारा सूचित करते हैं, इसे सी द्वारा सूचित करते हैं, इसे सी द्वारा सूचित करते हैं। तो आप लोग जानते होंगे कि इसको हम लोग कौन अक्ष बोलते हैं, वाई अक्ष बोलते हैं। कौन अक्ष बोलते हैं, वाई अक्ष। कौन अक्ष बोलेंगे, वाई अक्ष। तो ऊपर वाले को वाई बोलते हैं, नीचे वाले को वाई डैश बोलते हैं। अगर इस अक्ष में अगर कोई वस्तु को अगर लिख दिया जाए, अगर इस अक्ष में किसी अक्षर को लिख दिया जाए तो हम उसको बोलेंगे ये अंक हो गया, ये अंक हो गया और ये अक्षर एक्स वाई जेड पी। तो अगर कोई पूछा जाएगा कि इसमें वाई अक्ष में कितने बार लिखा गया है, इसको एक बार, इसको कितने बार लिखा गया है एक बार, तो टोटल स्तंभों की संख्या कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इसमें टोटल स्तंभ कितना हो जाएगा, दो, और इसमें टोटल पंक्ति कितना हो जाएगा, दो। ओके, तो आप लोग समझ गए होंगे, I hope अच्छा समझ गए होंगे कि पंक्ति और स्तंभ किसे कहते हैं। कोई आपसे पूछेगा कि पंक्ति क्या है, पंक्ति किसे कहते हैं, तब क्या बोलिएगा कि एक अक्ष में किसी वस्तु, अक्षर एवं अंक के लिखावट को पंक्ति कहते हैं, इसे आर द्वारा सूचित करते हैं। जैसे अगर किसी भी एक अक्ष में किसी वस्तु, अक्षर या अंक को लिख देंगे तो उसको हम बोलेंगे कि वो क्या है, पंक्ति है। अगर वाई अक्ष में लिख दिया जाएगा तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्तंभ बोलेंगे। ठीक है, तो सबसे हम लोग पढ़े कि पंक्ति क्या होता है और स्तंभ क्या होता है। ओके, चलिए अब हम अगला हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इसको आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना, आप इसको चाहें तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, ठीक है, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे अगला टॉपिक पढ़ेंगे आव्यूह पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे, आव्यूह। क्या पढ़ेंगे, अब पढ़ेंगे आव्यूह, जिसको हम लोग मैट्रिक्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मैट्रिक्स। ठीक है, मैट्रिक्स क्या है, ठीक है, तो एक सिंपल बात है कि आव्यूह जो होता है दो चीजों से बना होता है, पंक्ति एवं क्या है, स्तंभ से। पंक्ति एवं स्तंभ से। जैसे एक प्रकार के आप लोग कैमरा देखें जिसमें आप रहते होंगे, तो कैमरा में दो साइड होते हैं, एक लंबाई और एक क्या होता है, चौड़ाई होता है। तो उसको लंबाई और हम लोग क्या बोलते हैं, चौड़ाई बोलते हैं। ठीक उसी प्रकार जब हम लोग मैट्रिक्स जो पढ़ेंगे तो ठीक उसी प्रकार एक लंबाई और चौड़ाई होता है, लेकिन हम लोग उसमें एक नाम बदल दिया गया, पंक्ति और क्या है, स्तंभ, है ना। तो यहाँ लिख सकते हैं कि पंक्तियों एवं पंक्तियों एवं पंक्तियों एवं स्तंभों के पंक्तियों एवं स्तंभों के पंक्तियों एवं स्तंभों के आयताकार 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 क्रम आयताकार क्रम विन्यास को, आयताकार क्रम विन्यास को, आयताकार क्रम विन्यास को आव्यूह कहते हैं, आव्यूह कहते हैं, आव्यूह कहते हैं। कोई अगर आपसे पूछेगा कि आव्यूह किसे कहते हैं तब क्या बोलिएगा, पंक्तियों एवं स्तंभों के आयताकार क्रम विन्यास को हम लोग क्या बोलते हैं, आव्यूह बोलते हैं। कोई पूछेगा कि आव्यूह किसे कहते हैं तो पंक्तियों एवं स्तंभों के आयताकार क्रम विन्यास को हम लोग क्या बोलते हैं, आव्यूह कहते हैं। क्या बोलते हैं, आव्यूह कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, आव्यूह बोलेंगे, ठीक है ना, ठीक है। इसे, इसे अंग्रेजी वर्णमाला के, इसे अंग्रेजी वर्णमाला के, इसे अंग्रेजी वर्णमाला, वर्णमाला के, इसे अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों द्वारा, बड़े अक्षरों द्वारा, बड़े अक्षरों द्वारा, बड़े अक्षरों द्वारा सूचित करते हैं, बड़े अक्षरों द्वारा सूचित करते हैं, बड़े अक्षरों द्वारा सूचित करते हैं। कभी भी हम लोग आव्यूह जो लिखेंगे तो कभी भी हम लोग अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों द्वारा हम लोग क्या करेंगे, सूचित करेंगे, ठीक है। तथा, तथा इसके अवयव को, तथा इसके अवयव को, तथा इसके अवयव को, अवयव को, तथा इसके अवयव को अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला, अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षरों द्वारा, अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षरों द्वारा, अंग्रेजी वर्णमाला के छोटो छोटे अक्षरों द्वारा द्वारा प्रदर्शित प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। और इसके जो छोटे इसके अवयव होगा जो उस आव्यूह में रहेगा उसको हम लोग छोटे अक्षर का प्रयोग करेंगे, ठीक है। एक बात को ध्यान दीजिएगा कि जो आव्यूह जो होता है, आव्यूह का जो चित्रीय निरूपण होता है, आव्यूह का जो सांकेतिक निरूपण जो होता है, ये बड़ा कोष्टक होता है। ऐसा अगर सिंबल आएगा तो समझिएगा कि ये आव्यूह है, या इसको हम लोग ऐसे यूज करते हैं, है ना। या तो इस कोष्टक का हम लोग प्रयोग करेंगे और नहीं तो हम लोग इस कोष्टक का प्रयोग करेंगे। हम दो कोष्टक यूज करते हैं, लेकिन हम लोग जास्ती जो यूज करेंगे इस कोष्टक का प्रयोग करेंगे। कहीं कहीं आप लोग बुक में देखिएगा या केसिस नाम में भी आप लोग देखिएगा कि जब भी आव्यूह को लेंगे तो उसका एक चिन्ह होता है, आव्यूह का एक चिन्ह होता है और उस चिन्ह में ब्रैकेट होता है, एक खुला ब्रैकेट एक बंद ब्रैकेट। आप लोग पढ़े होंगे ये बंद ब्रैकेट है, क्लोज ओपन ब्रैकेट है। तो एक खुला ब्रैकेट है और एक क्या है, बंद ब्रैकेट है। तो आव्यूह को या तो खुला ब्रैकेट द्वारा बंद सूचित करते हैं में लिख सकते हैं या बंद ब्रैकेट में भी लिख सकते हैं। जैसे ध्यान देना है, एक एग्जाम्पल के तौर पर ध्यान दीजिएगा कि आव्यूह किसे कहते हैं। तो एक बार फिर से याद रखिएगा कि पंक्तियों स्तंभों के आयताकार क्रम विन्यास को आव्यूह कहते हैं। इसे अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षरों द्वारा सूचित करते हैं तथा इसके अवयव को अंग्रेजी वर्णमाला के छोटे अक्षरों द्वारा प्रदर्शित करते हैं, छोटे अक्षरों द्वारा प्रदर्शित करते हैं, छोटे अक्षरों द्वारा प्रदर्शित करते हैं। क्लियर है? कंफर्म? <clears throat> चलिए अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से हम लोग चल रहे हैं कि इसका एग्जाम्पल कुछ पढ़ लिया है, जिसे देखिएगा हम क्या बताना चाह रहे थे आप समझिएगा। जैसे मान लेते पहला अगर एग्जाम्पल लिए तो ये देखिएगा, कभी भी आव्यूह को लिखेंगे तो हम लोग अंग्रेजी वर्णमाला के, अंग्रेजी वर्णमाला के बड़े अक्षर द्वारा, ठीक है। और देखिएगा इसमें कोई भी या तो देखिए इसमें संख्या भी हो सकता है, अक्षर भी हो सकता है, इसमें संख्या भी हो सकता है और क्या हो सकता है, अक्षर भी हो सकता है, ठीक है। तो जैसे मान लेते दो तीन चार और क्या है पाँच छः और क्या है सात है, ठीक है ना। तो जैसे देखिएगा ये आप लोग का आव्यूह है, ये हम लोग का आव्यूह का अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षर द्वारा सूचित किए हैं, इसके अंदर जो रहेगा वो अवयव कहलाएगा। क्या कहलाएगा? अवयव, ठीक है ना। तो या तो इस आव्यूह के अंदर या तो आव्यूह के अंदर या तो अंक हो सकता है या कोई अक्षर हो सकता है या कोई संख्या भी हो सकता है, ठीक है। संख्या या अक्षर हो सकता है, ठीक है। तो संख्या में कुछ भी हो सकता है, अक्षर में भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है, इसके अंदर। तो अगर ए आव्यूह है, क्या है, और आपसे कोई पूछेगा कि इसमें पंक्ति कितने हैं, पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या, तो पंक्तियों की संख्या कितना हो जाएगा बता सकते हैं। पंक्तियों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, आप लोग बताए हैं कि पंक्ति किसे कहते हैं। तो जो एक्स अक्ष में आएगा, जो एक्स अक्ष में आएगा उसको हम पंक्ति बोलेंगे। तो एक्स अक्ष में क गो आया है, दो गो, इसलिए पंक्ति इसमें दो गो होगा। इसमें पंक्ति कितना हो जाएगा, दो ठो। अगर बोला जाएगा स्तंभों की संख्या, स्तंभों की संख्या, तो स्तंभों की संख्या कितना हो जाएगा, तो स्तंभों की संख्या का जब बात किया जाएगा तो स्तंभ में ध्यान रखिएगा कि आप लोग को बताया गया वाई अक्ष, तो इसको वाई अक्ष बोलते हैं, इसको वाई अक्ष बोलेंगे, इसको वाई अक्ष बोलेंगे। तो वाई अक्ष में कितना है, तीन गो है, तो इसलिए पंक्तियों की संख्या, स्तंभों की संख्या कितना हो जाएगा, तीन। तो I hope समझ गए होंगे कि पंक्ति किसे कहते हैं और स्तंभ किसे कहते हैं और आव्यूह क्या है। तो आप समझ गए होंगे कि पंक्तियों एवं स्तंभों के आयताकार क्रम विन्यास को, पंक्तियों एवं स्तंभों के आयताकार क्रम विन्यास को हम लोग क्या बोलते हैं, आव्यूह कहते हैं। इस आव्यूह के अंदर या तो कोई संख्या हो सकता है या कोई अंग्रेजी वर्णमाला का अक्षर हो सकता है, ठीक है ना। चलिए, पंक्ति किसे कहते हैं, तो एक अक्ष में लिखावट को, किसी अंक या अक्षर में को एक्स अक्ष में लिखावट को पंक्ति कहते हैं, वाई अक्ष में लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं, स्तंभ कहते हैं। क्लियर है। दूसरा एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल समझ गए होंगे, एक और हम एग्जाम्पल बताना चाह रहे हैं, एक और हम एग्जाम्पल आप लोगों को बताना चाह रहे हैं, ठीक है। चलिए, अगर हम आपका एक और दे दे रहे हैं क्वेश्चन, इसमें मान लेते बी ले लिए, इसमें दो तीन चार पाँच छः सात माइनस एक दो और क्या है एक। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ए आव्यूह है, ए क्या है, आव्यूह है, और आव्यूह जब होगा तो इसमें पंक्तियों की संख्या कितना है, तो पंक्तियों की, पंक्तियों की संख्या बराबर, पंक्तियों की संख्या बराबर, तो एक अक्ष में कौ गो लिखावट है, एक अक्ष में कितने लिखावट है, तीन गो लिखावट है, तो पंक्ति की संख्या तीन हो जाएगा। स्तंभों की संख्या, तो स्तंभों की संख्या बराबर, स्तंभों की संख्या बराबर, तो वाई अक्ष में कितना लिखावट है, वाई अक्ष में लिखावट कितना है, वाई अक्ष में लिखावट कितना है, तीन बार है, इसीलिए इसमें स्तंभों की संख्या कितना हो जाएगा, तीन। ठीक है, तो आप लोग एकदम क्लियर वे में समझ गए होंगे कि पंक्ति किसे कहते हैं, स्तंभ किसे कहते हैं, आव्यूह किसे कहते हैं। ओके, तो याद रखिएगा कि एक अक्ष में किसी वस्तु, अंक या अक्षर के लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं, पंक्ति बोलते हैं। वाई अक्ष में किसी वस्तु, अक्षर या अंक के लिखावट को हम लोग क्या बोलते हैं, स्तंभ कहते हैं। अगर वो दोनों मिल जाएगा और मिलकर अगर एक आयताकार विन्यास बना देगा, आयताकार क्रम बना देगा, तो हम उसको बोलेंगे कि वो क्या है, आव्यूह है। ओके, समझ गए होंगे। चलिए एक और एग्जाम्पल हम आप लोग को बताना चाह रहे हैं, इसको मिटा दें, इसको मिटा दें, चलिए तो इसको हम मिटाना चाह रहे हैं। ओके, चलिए एक और एग्जाम्पल आप लोग को दे रहे हैं। तीसरा एग्जाम्पल मान लेते हैं, इस आव्यूह को एक्स मान लिए, क्या मान लिए, एक्स मान लिए। तो अगर मान लिया जाए कि अगर बोलेंगे कि इसमें दो तीन चार और क्या है पाँच, अगर इसमें बोला जाए कि पंक्ति कितने हैं तो पंक्तियों की संख्या आप लोग समझ गए होंगे। पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या, तो पंक्तियों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, तो एक अक्ष में कितना बार लिखावट किया गया है, एक अक्ष में लिखावट एक ही बार है, इसलिए पंक्तियों की संख्या कितना है, एक है। अगर बोला जाएगा स्तंभों की संख्या कितना है, स्तंभों की संख्या कितना है, स्तंभों की संख्या कितना है, तो जो हम लोग का वाई अक्ष में लिखावट होगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्तंभ बोलेंगे। तो वाई अक्ष में लिखावट कई बार किया गया है, वाई अक्ष में लिखावट ऊपर कगो तीन बार है, चार बार है, तो इसलिए स्तंभों की संख्या कितना हो जाएगा, चार। तो I hope समझ गए होंगे कि पंक्ति और स्तंभ किसे कहते हैं। ओके, एक और एग्जाम्पल के माध्यम से आप लोग चल रहे हैं, मान लेते हैं हम इसको वाई मान लिए, कोई भी मान सकते हैं आव्यूह को, ठीक है, आव्यूह को आप कुछ भी मान सकते हैं, दो तीन चार पाँच ले लिए। अगर इसका बोला जाएगा कि इसमें पंक्ति कितना है, तो पंक्ति आप बोलिएगा पंक्तियों की संख्या, तो पंक्तियों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, पंक्तियों की संख्या बराबर, पंक्तियों की संख्या बराबर, तो पंक्तियों की संख्या जो हम लोग का होगा वो पंक्तियों की संख्या देखिएगा, एक अक्ष में लिखावट कितना बार है, एक अक्ष में लिखावट कितना बार है, एक अक्ष में लिखावट कितना बार है, चार बार है, तो पंक्तियों की संख्या कितना होगा, चार हो जाएगा। स्तंभों की संख्या, तो स्तंभों की संख्या आप लोग ध्यान दीजिएगा, स्तंभों की संख्या बराबर कितना हो जाएगा, तो स्तंभों की संख्या जो होगा वाई अक्ष में एक बार लिखावट है तो स्तंभों की संख्या है, ठीक है। तो I hope समझ गए होंगे। चलिए अब हम लोग चलते हैं अगला थ्योरी की ओर, सुनिएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे अगला थ्योरी पढ़ेंगे, अगला इसका पॉइंट पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे कि पंक्ति किसे कहते हैं, स्तंभ किसे कहते हैं, आव्यूह किसे कहते हैं। और आव्यूह और पंक्ति, अगर किसी आव्यूह में अगर पंक्ति स्तंभ को चयन करना है तो आप बता सकते हैं कि पंक्ति और स्तंभ कितने होते हैं। ओके, चलिए अब हम अगला पॉइंट की ओर बढ़ने जा रहे हैं। अगला हम लोग का पॉइंट है आव्यूह की कोटि। आव्यूह की कोटि, आव्यूह की कोटि। अगला हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे इसमें आव्यूह की कोटि, order, order of a matrix, order of a matrix, order of a matrix पढ़ेंगे, ठीक है। आव्यूह की कोटि, ठीक है, order of a matrix, order of a matrix हम लोग पढ़ेंगे। आव्यूहों की हम लोग क्या पढ़ेंगे, कोटि पढ़ेंगे कि आव्यूह की कोटि को हम लोग कैसे लिखेंगे, ठीक है। चलिए तो देखिएगा, अगर बोला जाए कि पंक्तियों पंक्तियों एवं स्तंभों को, पंक्तियों एवं स्तंभों को, पंक्तियों एवं स्तंभों को, पंक्तियों एवं स्तंभों को को गुणनफल, पंक्तियों एवं स्तंभों को गुणनफल के रूप में, गुणनफल के रूप में व्यक्त करना ही, व्यक्त करना ही, व्यक्त करना ही आव्यूह की, आव्यूह की पंक्तियों और स्तंभों को, सॉरी एक मिनट, पंक्तियों स्तंभों, पंक्तियों स्तंभों की की संख्या लिखिएगा यहाँ पर, के गुणनफल को, पंक्तियों स्तंभों की संख्या के गुणनफल, पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या को, पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या को गुणनफल के रूप में व्यक्त करना ही आव्यूह की कोटि कहलाता है, आव्यूह की कोटि कहलाता है, आव्यूह की कोटि कहलाता है। ध्यान दीजिएगा, अगर यहाँ पर लिख लीजिएगा अच्छा से, संख्या को, पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या को, पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या को गुणनफल के रूप में व्यक्त करना ही आव्यूह की कोटि कहलाता है। अगर हम लोग का जितना हम लोग का पंक्ति रहेगा, पंक्ति की संख्या रहेगा, और जितना हम लोग का स्तंभ की संख्या रहेगा, उन्हीं को अगर गुणनफल के रूप में व्यक्त कर देंगे, वही क्या कहलाएगा, आव्यूह की कोटि होगा। जैसे ध्यान एक फार्मूला लिखिएगा, फार्मूला आव्यूह की कोटि, आव्यूह की कोटि, आव्यूह की कोटि बराबर यहाँ लिखिएगा पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या गुना क्या बोलेंगे, स्तंभों की संख्या, स्तंभों की संख्या। तो मान लिया जाए पंक्तियों की संख्या हम लोग का एम है और स्तंभों की संख्या का एन है, तो हम लोग का जो आव्यूह का जो कोटि बनेगा, आव्यूह की कोटि, आव्यूह की जो हम लोग का कोटि बनेगा, आव्यूह की जो कोटि होगा वो एम बाई का होगा एन। ठीक है, ये आव्यूह की हम लोग का कोटि है। तो अगर किसी भी आव्यूह की कोटि को अगर हमको निकालना होगा, ज्ञात करना होगा, तो हम उसको आव्यूह की कोटि बराबर एम गुने का लिखेंगे एन। खाली व्यक्त करना है, इसको गुणा नहीं करना है, इसको व्यक्त कर देना है, छोड़ देना है, लिख कर व्यक्त कर देना है। ठीक है, तो इसको हम लोग आव्यूह की कोटि बोलेंगे। ठीक है, तो अगर कोई पूछेगा कि आव्यूह की कोटि से आप क्या समझते हैं, तो यही बोलिएगा कि किसी आव्यूह के पंक्तियों और स्तंभों के, किसी आव्यूह के पंक्तियों और स्तंभों की संख्या को गुणनफल के रूप में व्यक्त करना ही आव्यूह की कोटि कहलाता है। आव्यूह की क्या कहलाता है? कोटि कहलाता है। ओके, आव्यूह की कोटि बराबर पंक्तियों की संख्या गुने स्तंभों की संख्या। पंक्तियों की संख्या को m मान लिए, स्तंभों की संख्या को n मान लिए, तो आव्यूह की कोटि हम लोग का कितना बन जाएगा? M by N बनेगा। आव्यूह की कोटि क्या बन जाएगा? M by N. आव्यूह की कोटि m by क्या बन जाएगा? एन। आव्यूह की कोटि हम लोग क्या बन जाएगा? M by N. Clear है, समझ गए? जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पर समझिएगा, एक हम एग्जाम्पल यहाँ पर देना रहे हैं, एग्जाम्पल समझिए। अगर आपसे कोई पूछेगा, सुनिएगा, कि अगर मान लेते हैं हमारे पास एक आव्यूह है दो तीन चार पाँच छः का है सात, अगर कोई पूछेगा कि इस आव्यूह की कोटि क्या है, कोटि का मतलब होता है उसका जाति, माने आव्यूह किस जाति का है। जैसे हम लोग में भी मानव जाति में होते हैं कि आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं, कोई हिंदू, कोई मुस्लिम, कोई सिख, या उसमें भी अलग अलग पार्ट होते हैं, अलग अलग जातियाँ होती हैं, ठीक है। ठीक उसी प्रकार आव्यूह भी अपने आप में एक जाति को प्रदर्शित करता है, एक कोटि को प्रदर्शित करता है, जिसको कैटेगरी हम लोग अपना भाषा में बोलते हैं। कैटेगरी मीन्स कोटि होता है, और यहाँ पर इसको ऑर्डर बोलेंगे। ओके, तो चलिए अब कोई पूछेगा कि इसमें कोटि कितना है, इसकी कोटि कितना आव्यूह की, तो ठीक है। तो अगर कोटि निकालने से पहले हमको पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या को ज्ञात करना होगा, ठीक है। तो अगर हम बोल दें कि इसमें एम, एम का मतलब हुआ पंक्तियों की संख्या, तो पंक्ति आपको बताए थे कि एक अक्ष में होता है तो एक, तो पंक्तियों एम बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और एन मतलब हुआ स्तंभों की संख्या, जो हम लोग हिंदी में लिख रहे थे, अब उसको संकेत लिख दिए, एम बराबर पंक्तियों की संख्या, एम बराबर पंक्तियों की संख्या और एन बराबर स्तंभों की संख्या। तो स्तंभ को गए, वाई अक्ष में कब बार लिखा गया है, वाई अक्ष में कब बार लिखा गया है, तीन बार, तो स्तंभों की संख्या एन तीन हो जाएगा। तो अब कोटि लिखेंगे तो कोटि बराबर क्या हो जाएगा, आव्यूह की जब कोटि लिखेंगे तो लिखिएगा आव्यूह की, आव्यूह की कोटि बराबर हम लोग का एम बाई एन होता है फार्मूला, यानी एम का मतलब दो और एक कितना हो जाएगा तीन। तो ये आव्यूह की कोटि हो गया। तो अब खाली इसको ऐसे ही लिख देना है, गुणा नहीं करना है, ये आव्यूह की क्या हो जाएगा, कोटि हो जाएगा। एक और यहाँ से क्वेश्चन आएगा, सुनिएगा, ये तो हम लोग का आव्यूह की कोटि हुआ, और एक और पूछेगा आप लोग से कि अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या। तो अवयव की संख्या में क्या करना है कि टोटल इसमें गिनना है कि इसमें टोटल कौ गो अंक है, तो कौ गो एक दो तीन चार पाँच कौ गो छः गो, तो अवयव की संख्या कितना हो जाएगा छः। या आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं, गुणा करके लिख देना है, ठीक है। तो देखिएगा कोटि में क्या करना है कि उसको खाली प्रदर्शित कर देना, व्यक्त कर देना है, जिसे हम क्या लिखे हैं कि पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या, पंक्तियों एवं स्तंभों की संख्या, को गुणनफल के रूप में व्यक्त करना ही आव्यूह की कोटि कहलाता है। गुणनफल के रूप में खाली व्यक्त कर देना है, उसको ये ध्यान नहीं देना कि कितना है, बस व्यक्त कर देना है, तो वह आव्यूह की कोटि होगा। और अगर उसको गिन दिया जाएगा, टोटल गुणा कर कर लिख देंगे तो अवयवों की संख्या हुआ। तो I hope समझ गए होंगे कि आव्यूह की कोटि क्या है। देखिए यहाँ पर आपको एकदम सिंपल तरीका, सिंपल वर्ड का यूज किया जाएगा जो आप कभी भूल नहीं पाइएगा, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि आपको किताबी लैंग्वेज को जास्ती दिया जाएगा, नहीं, इसमें जितना आप लोग का रहेगा एक अपने बोलचाल के भाषा में ही थोड़ी रहेगा, जो आप, आप इसको अपने बोलचाल के भाषा में आप क्या कर सकते हैं, याद कर सकते हैं। ओके, चलिए तो हम लोग पढ़ें आव्यूह की कोटि। ओके, चलिए अगला हम एक और एग्जाम्पल आप लोग को ले रहे हैं और आगे हम लोग बात करेंगे आव्यूह की कोटि, ठीक है। आव्यूह की हम लोग बात करेंगे कोटि का, ध्यान दीजिएगा। तो एक और हम एग्जाम्पल यहाँ पर दे रहे हैं बाबू, एग्जाम्पल नंबर सेकंड। अगर मान लिया जाए कि बी इक्वल, बी इक्वल हम लोग का है दो तीन चार पाँच एक दो तीन छः माइनस एक जीरो दो पाँच, कुछ भी इसके अंदर लिख सकते हैं। अगर बोला जाएगा कि इसकी कोटि क्या होगा, तो कोटि निकालने से पहले हम लोग को पंक्तियों की संख्या, स्तंभों की संख्या चाहिए। तो पंक्तियों मतलब एम हुआ, एम मतलब पंक्तियों की संख्या है, तो इसमें पंक्ति क गो है, तो एक अक्ष में क गो है बाबू, तीन गो है, तो पंक्ति तीन हो जाएगा। एन बराबर स्तंभ वाई अक्ष में क गो है, तो वाई अक्ष में चार गो लिखावट है, तो इसका कितना का चार। आव्यूह की कोटि कितना हो जाएगा, तो जब आव्यूह की कोटि का बात करेंगे, तो आव्यूह की जो हम लोग का कोटि होगा, जो आव्यूह की हम लोग कोटि होगा, वो आव्यूह की कोटि एम बाई एन होता है। एम का वैल्यू थ्री है और एन का वैल्यू कितना है, चार है, तो ये आव्यूह की कोटि हुआ। मतलब एक जो आव्यूह हुआ कितने कोटि का हुआ, तो आप देखिएगा कि कोई भी आव्यूह पढ़िएगा तो यहाँ पर लिखा रहेगा थ्री बाई का लिखा रहेगा फोर, थ्री बाई का लिखा रहेगा फोर, थ्री बाई का लिखा रहेगा फोर। तो थ्री बाई फोर का मतलब ये हुआ कि अगर कोई आव्यूह में अगर ऐसे लिखा रहेगा तो आप समझिएगा कि हम लोग का आव्यूह तीन पंक्ति का है और चार स्तंभ का है और इस आव्यूह की कोटि, ठीक है। अगर इसमें आपसे एक और पूछा जाएगा अवयवों की संख्या, तो अवयवों की संख्या में आपको बताएं क्या करना है, तो अवयवों की संख्या, तो अवयवों की संख्या में हम लोग को क्या करना है, अवयवों की संख्या में हम लोग को गुना करते हैं, तीन चौके बारह, तो अवयव की संख्या कितना होगा बारह। तो I hope समझ गए होंगे, है ना, कि कोटि किसे कहते हैं। तो कोटि आप लोग समझ गए, कोटि निकालने का फार्मूला एम गुने एन होता है और एम गुने एन, एम गुने का लिखेंगे एन, ओके। आव्यूह की कोटि एम बाई एन, अवयवों की संख्या। इसको जब इंग्लिश में पढ़िएगा, इंग्लिश में तो इसको गुना लिखा गया है, लेकिन इसको बाई पढ़ेंगे, इसको हम लोग क्रॉस पढ़ेंगे, एम क्रॉस एन। यहाँ पर गुणा मत बोलिएगा, अगर गुणा बोल भी दीजिएगा तो गलत नहीं होगा, लेकिन एक सिचुएशन होता है ना, एक स्थिति होता है ना कि जैसे मान लेते हैं आप बस में हैं, तो आप लोग को बाहर वाले देखेंगे तो आपको क्या बोलेंगे, वहाँ पर यात्री बोलेंगे कि इस बस में यात्री जा रहे हैं, क्योंकि आप जिस व्यवसाय में आप जुड़ जाते हैं आपका जास्ती नाम उसी से लिया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग जनरली में इसको गुणा बोलते हैं, लेकिन जब आव्यूह चैप्टर पढ़िएगा तो आप इसको क्रॉस बोलिएगा। क्या बोलिएगा? M cross N, M cross N या एम गुने एन। अगर गुणा भी लिखिएगा तो गलत नहीं है, गुणा भी पढ़िएगा तो गलत नहीं है, गुणा तो लिखना ही है लेकिन पढ़ना है, गुणा भी पढ़िएगा तो गलत नहीं है, क्रॉस भी पढ़िएगा तो गलत नहीं है। ओके, चलिए अब ध्यान देना अगला पॉइंट, अगला हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे, सुनिएगा, अब ध्यान दीजिएगा कि मान लीजिए कि हमारे पास, माना कि एक और बात, माना कि हमारे पास कोई आव्यूह ए है, सुनिएगा, आव्यूह बताएँ कि जब किसी भी आव्यूह को ए मानेंगे तो उसके अवयव छोटा रहेगा, जिसके अवयव को छोटा मान लिए हैं, इसको लिखेंगे ए आई और क्या है जे, इसको लिखेंगे एम बाई एन। ये देखिएगा, ये आप लोग का आव्यूह का ये निरूपण हुआ। अगर कोई पूछेगा कि अगर हमारे पास कोई आव्यूह ए है, उसमें पंक्तियों की संख्या एम है और स्तंभों की संख्या एन है, तो उसको किस रूप में प्रदर्शित करेंगे, तो ए बराबर आव्यूह का चिन्ह ए आई जे एम बाई क्या होगा एन, एम बाई क्या होगा एन। या इसी के पार्टिकुलर अगर चलना चाहते हैं, अगर मान लेते हैं बी है तो इसको लिखेंगे बी आई जे और इसको लिखेंगे एम बाई एन, ठीक है। अगर मान लिया जाए, अगर लिखना चाहते हैं सी इक्वल, तो क्या लिखेंगे सी आई जे और यहाँ लिखेंगे एम बाई क्या है एन। मतलब ए आव्यूह का प्रदर्शन है। मान लें कि हमारे पास कोई आव्यूह ए है तो इसको ऐसे लिखेंगे, इसको बोलते हैं व्यापक रूप में। कौन रूप में इसको बोलेंगे? ये व्यापक रूप है। कौन रूप है बाबू? व्यापक रूप, व्यापक रूप, व्यापक रूप है। कौन रूप है? व्यापक रूप है, जनरल रूप है। इसको बोलेंगे व्यापक रूप है। कौन रूप है? व्यापक रूप है। इसको जनरल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जनरल रूप, ठीक है ना। तो ए इक्वल, ठीक है। चलिए अब एक बात को ध्यान देना है, इसको मिटा दे रहे हैं और यहाँ से हम समझाना चाह रहे हैं, ठीक है ना बाबू। ध्यान दीजिएगा कि अगर यहाँ ध्यान देना है बाबू कि यहाँ फिर से एक बार समझिए, m बराबर है, जहां एक बात ध्यान देना होगा, जहां m बराबर है पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या, n बराबर है स्तंभों की संख्या, n बराबर है स्तंभों की संख्या, अच्छा i बराबर है पंक्तियों में, पंक्तियों में, पंक्तियों में अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या, और हम लोग का जो जे है ये है स्तंभों में, स्तंभों में अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या, स्तंभों में हम लोग का अवयवों की संख्या है, ठीक है। अगर ऐसे कोई आव्यूह रहेगा तब। अब ध्यान देना है कि आई जब भी होगा, ध्यान दीजिएगा बाबू, आई जो होगा तो आई का जो वैल्यू होगा हमेशा क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा, जीरो से बड़ा होगा, जीरो से क्या होगा, बड़ा होगा आई का वैल्यू। आई का वैल्यू क्या, अच्छा ऐसे लिखिएगा, आई का वैल्यू जो होगा एक से बड़ा या बराबर होगा, एक से बड़ा या बराबर होगा और एम से छोटा और क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। और, और, और जे भी वैसे ही बोलता है कि जे का जो वैल्यू होगा, जे का जो वैल्यू होगा वो एक से बड़ा या बराबर होगा और क्या होगा, एन से क्या होगा, छोटा होगा, है ना। जहाँ, जहाँ याद रखिएगा छोटा एन जो होगा वो बिलोंग्स करेगा, जहाँ ध्यान देना है एम कॉमा एन जो बिलोंग्स करता है बड़ा एन में, एन का मतलब होता है प्राकृत संख्या। कौन संख्या होता है, प्राकृत संख्या। मतलब जब भी याद रखिएगा एक बात को ध्यान देना है कि एक कंडीशन है कि आई का जो वैल्यू होगा वो कभी भी पंक्तियों की संख्या से छोटा या बराबर रहेगा और एक से क्या रहेगा, बड़ा या छोट, सॉरी छोटा रहेगा, छोटा या बराबर रहेगा और एक से बड़ा या बराबर रहेगा, ठीक है। और उसी प्रकार जे भी है, ठीक है। ये बताने का मेन हमारा कंडीशन ए है। सुनिएगा कि जैसे आपका एक क्वेश्चन आएगा, ध्यान दीजिएगा, है ना। जैसे मान लेते हैं कि अगर कोई हमारे पास आव्यूह है, एक बात को ध्यान देना है कि इस आव्यूह में यहाँ जो होगा ए ग्यारह होगा, यहाँ जो होगा बारह होगा, यहाँ जो होगा तेरह होगा, डॉट डॉट। नीचे आएंगे तो ए इक्कीस होगा, नीचे आएंगे ए बाईस होगा, नीचे आएंगे ए तेईस होगा। अगर ऐसे और बढ़ना है तो नीचे आएंगे ए इकतीस होगा, नीचे आएंगे ए बत्तीस होगा, नीचे आएंगे ए तैंतीस होगा। यानी कहने का मतलब ये ध्यान दीजिएगा कि अगर किसी भी आव्यूह में, ध्यान देना बहुत मस्त कंसेप्ट है, यदि किसी भी आव्यूह में अगर आव्यूह को लिखना चाहेंगे तो अगर यहाँ जो लिखेंगे ग्यारह का पोजीशन कहलाएगा, यहाँ जो लिखेंगे बारह का पोजीशन कहलाएगा, यहाँ जो लिखेंगे तेरह का पोजीशन कहलाएगा, और इससे चौदह पंद्रह जाएगा। अगर नीचे आएंगे तो इक्कीस बाईस तेईस ऐसे जाएंगे, फिर नीचे आएंगे इकतीस बत्तीस का होगा तैंतीस। यानी कहने का मतलब ये है कि किसी भी आव्यूह को लीजिएगा तो उसमें अवयवों की जो संख्या जो स्टार्टिंग होता है, शुरुआत होता है, ए ग्यारह से होता है। अब बात रहा सर ए ग्यारह से ही क्यों, ए बारह से क्यों नहीं, तो ए बार ए ग्यारह से क्यों, ए दस से क्यों नहीं, तो क्योंकि यहाँ पर कंडीशन मांग लिया है कि आई का मान कभी भी होगा तो एक से बड़ा या बराबर रहेगा, जे का मान कभी भी रहेगा तो एक से बड़ा या बराबर रहेगा, इसीलिए कभी भी शुरुआती होगा, शुरुआत होगा तो ग्यारह बारह तेरह इक्कीस बाईस तेईस ऐसे होते रहेगा, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को आपको ध्यान देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल आप समझ लीजिएगा, एग्जाम्पल से क्लियर समझ लीजिए। अगर मान लिया जाए कि आपके पास कोई आव्यूह दिया हुआ है दो माइनस तीन पाँच दो छः आठ एक दो और का है तीन है। अगर हम बोल दें इसमें आपसे क्वेश्चन कि ए ग्यारह का मान ज्ञात, ए ग्यारह ए बत्तीस ए ए बत्तीस ए तेईस का मान ज्ञात करे, ए तेईस का मान का मान ज्ञात करे, ए तेईस का मान ज्ञात करे, तो जब आप ए तेईस का मान ज्ञात करिएगा ग्यारह बारह इसका, तो सुनिएगा ए ग्यारह, तो ए ग्यारह के जगह पर कौन आएगा? जैसे देखिए शुरू वाला हो जाए ग्यारह से, तो ग्यारह के स्थान पर दो होगा, बारह के स्थान पर माइनस तीन होगा, तेरह के स्थान पर क्या होगा पाँच होगा। अगर चौदह होता तो आगे बढ़ता पंद्रह सोलह सत्रह, फिर नीचे आएंगे तो इक्कीस के स्थान पर, बाईस के स्थान पर, तेईस के स्थान पर इकतीस बत्तीस का है तैंतीस। तो पूछ रहे हैं कि ए ग्यारह, तो ए ग्यारह का मान कितना हो जाएगा दो हो जाएगा। फिर बोला जाएगा ए बत्तीस के जगह पर, तो बत्तीस याद रखिएगा, ग्यारह इक्कीस इकतीस बत्तीस, तो बत्तीस के जगह पर भी दो हो जाएगा। और फिर अगला दिया हुआ है ए तेईस, तो ए तेईस के स्थान पर आठ हो जाएगा। तो I hope समझ गए होंगे कि ये कैसे हमको निकाला गया है, निकाला जाएगा, ए कैसे क्वेश्चन में ग्यारह बारह निकाला जाएगा। ओके, तो आपको ध्यान देना है यहाँ पर कि किसी भी आव्यूह में ध्यान देना है, किसी भी आव्यूह में अगर अवयव बताना है, अवयव का पोजीशन बताना है, तो बताने के लिए आपको ये ध्यान बात को रखिएगा, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन के माध्यम से आपको हम बताना चाह रहे हैं, ठीक है। एक हम आप लोगों को क्वेश्चन दे रहे हैं और उस क्वेश्चन पर आप लोग को इसका जवाब देना है, ठीक है बाबू। चलिए ये जो थ्योरी है, ये थ्योरी आपका दे रहे हैं, इस थ्योरी में पहला क्वेश्चन हम आप लोग को देना चाह रहे हैं। देखिएगा एक हम आप लोग से क्वेश्चन दे रहे हैं, आप लोग को ध्यान देना है कैसे इसको बनाना है, ठीक है। अगर आपसे बोला जाएगा, एक आपको क्वेश्चन दे रहे हैं, देखिए इसमें आपका पहला क्वेश्चन दिया जा रहा है, ध्यान देना है कि अगर आव्यूह दिया हुआ है, आव्यूह एक आव्यूह दिया हुआ है, ठीक है, इस आव्यूह का नाम ए है, इस आव्यूह का नाम ए है, और इसमें बोला है दो पाँच उन्नीस, दो पाँच उन्नीस माइनस सात, दो पाँच उन्नीस माइनस सात, पैंतीस माइनस दो, पाँच बटा दो, और एक क्या है बारह है, इसके बाद है रूट तीन, इसके बाद वन, इसके बाद माइनस पाँच, और इसके बाद क्या है सत्रह। के लिए, के लिए लिखिए, के लिए लिखिए। हमको लिखना है क्या? फर्स्ट इसमें रोमन अंक में दिया है पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या। उसके बाद दूसरा दिया है स्तंभों की संख्या, स्तंभों की संख्या। इसके बाद दिया हुआ है तीसरा क्वेश्चन आव्यूह की कोटि, आव्यूह की कोटि। चौथा आपका क्वेश्चन इसमें दिया है अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या। अब पांचवा है हम लोग का अवयव, अवयव ए तेरह, अवयव ए इक्कीस, अवयव ए तैंतीस, अवयव ए चौबीस, अवयव ए तेईस। इन सभी को हम लोग को ज्ञात करना है। ओके, इन सभी को हम लोग को क्या करना है बाबू, ज्ञात करना है। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले आपका आंसर होगा पंक्तियों की संख्या। जवाब आप लोग को देना है, ध्यान दीजिए पंक्तियों की संख्या। तो पंक्ति एक शख्स में जो आता है तो एक शख्स ऐसे होता है, तो एक शख्स क गो है, तीन गो है, तो पंक्तियों की संख्या तीन हो जाएगा। पंक्तियों की संख्या को हम एम से मानते हैं तो एम बराबर तीन हो जाएगा। स्तंभों की संख्या वाई अक्ष में जो आएगा तो वाई अक्ष में चार गो, तो स्तंभों की संख्या को एन से, एन बराबर कितना होगा चार। आव्यूह की कोटि, तो आव्यूह की कोटि लिखने का formula M by M cross N होता है। एम का मान तीन है, एन का मान कितना है चार है, हो गया। अवयवों की संख्या, तो अवयवों की संख्या को क्या करना है, गिन देना, तो इसमें टोटल कितना है बारह है, तो अवयवों की संख्या बारह हो जाएगा। अवयवों की संख्या कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। और इसका आंसर देना है तो इसका आंसर जब देंगे हम लोग तो याद रखिएगा ए तेरह, तो ए तेरह गिनिएगा। आप लोग बताए हैं कि जो भी आव्यूह का जो अवयव स्टार्ट होता है ग्यारह से होता है, तो ग्यारह बारह इधर लगातार जाता है, इधर दस का अंतर होता है। याद रखिएगा पंक्ति में जाएंगे तो लगातार जाएंगे, स्तंभ में नीचे आएंगे तो दस बढ़ जाएगा, फिर लगातार जाएंगे, ठीक है। तो ए तेरह, तो ए तेरह के जगह पर उन्नीस है। उसके बाद क्या है ए इक्कीस, तो ए इक्कीस के जगह पर कौन हो जाएगा पैंतीस। देख लीजिएगा ग्यारह बारह तेरह, चौदह, फिर नीचे इक्कीस, तो इक्कीस के जगह पर कितना हो जाएगा पैंतीस, फिर आया है आप लोग का ए तैंतीस, तो ए तैंतीस के जगह पर क्या हो जाएगा तो इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, माइनस पाँच हो जाएगा। इसके बाद क्या आया है ए चौबीस, तो ए चौबीस के स्थान पर क्या होगा तो ए चौबीस के स्थान पर गिनिए बाबू ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, तो ये बारह हो जाएगा। और लास्ट आपका है ए तेईस, तो ए तेईस के जगह पर क्या हो जाएगा पाँच बटा का दो। तो I hope आप समझ गए होंगे, I hope समझ गए होंगे कि कैसे हम लोग को इन सभी चीज़ों को हल करना है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि पंक्ति किसे कहते हैं, स्तंभ किसे कहते हैं, आव्यूह की कोटि को कैसे लिखेंगे, अवयव की संख्या को कैसे लिखेंगे और आव्यूह में जो अवयव का क्रम होता है ये कैसे होता है। ठीक है, तो I hope समझ गए होंगे। ठीक है, तो ये आप लोग का थ्योरी है, आप लोग थ्योरी को समझ गए होंगे कैसे इसमें हल करना है। ठीक है, चलिए एक लास्ट एक क्वेश्चन इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, हाँ ना, लास्ट थ्योरी है और इस क्वेश्चन को बनाइएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड, यदि ए बराबर, यदि आव्यूह, यदि आव्यूह मान लेते बी बराबर दिया है तो बी बराबर मान लेते माइनस दो माइनस एक पाँच दो तीन चार एक दो क्या है पाँच है, तो ज्ञात कीजिए, तो ज्ञात कीजिए। पहला इसमें क्वेश्चन है आव्यूह की कोटि, आव्यूह की कोटि। दूसरा ज्ञात करना है अवयवों की संख्या, अवयवों की संख्या। और तीसरा ज्ञात करना है अवयव, अवयव, अवयव जो ज्ञात करना है, कौन अवयव ज्ञात करना है ध्यान देना है। तो अवयव एक ज्ञात कर मान लेते हैं बाईस अवयव ए बत्तीस अवयव ए तेरह ज्ञात करें। ठीक है, तो सुनिएगा, सबसे पहले हम लोग को आंसर देना है क्या, आव्यूह की कोटि। तो सबसे पहले आव्यूह की कोटि का फार्मूला होता है हम लोग का एम बाई एन होता है, होता है एम मतलब पंक्ति, तो पंक्ति एक दो तीन एक अक्ष में तीन बार है तो तीन हो जाएगा। स्तंभ वाई अक्ष में तीन बार है तो स्तंभ तीन, इसका कोटि एम बाई कितना होगा तीन, मतलब तीन बाई तीन। ठीक है, अवयव की संख्या तो टोटल उसके अंदर नौ गो हो जाएगा और ये निकालना है तो ए बाईस, तो ए बाईस एक बार ध्यान दीजिएगा, ए बाईस एक बार फिर से देख लीजिए वीडियो को, ए बाईस, हाँ ए बाईस, ग्यारह बारह तेरह इक्कीस बाईस, तो बाईस के स्थान पर तीन हो जाएगा। फिर बोलिएगा ए बत्तीस, तो ए बत्तीस, तो ए ग्यारह बारह तेरह इक्कीस बाईस तेईस इकतीस बत्तीस तैंतीस, तो बत्तीस के जगह पर कौन हो जाएगा, दो हो जाएगा। और लास्ट है हम लोग का ए तेरह, तो ए तेरह में ग्यारह बारह क्या है, तेरह। ठीक है, तो I hope समझ गए होंगे। तो आज हम लोग अपने चैप्टर मैट्रिक्स का चैप्टर नंबर थर्ड का हम लोग थ्योरी पढ़े और उसे जितना पॉइंटे था उस पॉइंटे बता दिए। अब हम लोग कल से जो पढ़ेंगे एक्सरसाइज 3.1 जो एनसीईआरटी बुक है, एक्सरसाइज 3.1 चैप्टर को हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे। आज इसका थ्योरी था। एक बात को आप लोग ध्यान दीजिएगा कि हम जो एनसीईआरटी का जो है आप लोग का फुली क्वेश्चन हल कराएंगे, ठीक है, लेकिन इसके बेसिस पर हम लोग, हम आप लोग को केसी सिन्हा से, केसी सिन्हा से या लालजी प्रसाद का एक बुक है मैथ का, उन दोनों बुकों से आप लोग को होमवर्क देंगे। ओके, क्लियर है, समझ गए होंगे। तो आप लोग का कल से हम लोग का लेक्चर नंबर दो पढ़ेंगे। लेक्चर नंबर वन है, लेक्चर नंबर दो में हम लोग सॉल्यूशन पढ़ेंगे three point one, three point one के जितना सॉल्यूशन है उसको हम हल करेंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा तो अपने दोस्तों के पास शेयर करिए, ताकि इस चैनल के माध्यम से ट्वेल्थ क्लास के पूरे मैथ के सिलेबस को इस चैनल के माध्यम से पढ़ सकें। ओके, और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू होंगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करिएगा। अगर ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर इस वीडियो में कोई भी कमी होगा या हमसे जो कमी हुआ होगा, अगर जो भी होगा कमी वो कमेंट में जरूर करिएगा, हम उस कमी को अगले वीडियो में जरूर सुधार करेंगे। ओके, आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।